हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। आज मैं आपका विज्ञान का Rajan series का मॉडल पेपर लेकर के आई हूँ, जिसमें हम विज्ञान विषय के कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आपकी क्लास। सबसे पहला प्रश्न है आपका, पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर खींचती है, यह बताया अल्बर्ट आइंस्टाइन ने, सीवी रमन ने, आइजैक न्यूटन ने या फिर एस एन बोस ने। हम सभी जानते हैं अगर हम कोई चीज़ पृथ्वी से ऊपर की तरफ भेजते हैं, जैसे बॉल अगर फेंके या कोई फल भी है पेड़ से गिरता है नीचे की तरफ ही क्यों आता है, तो पृथ्वी जो है अपनी गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण प्रत्येक चीज़ों को अपनी केंद्र की तरफ खींच रही है। यह बात सबसे पहले बताई थी आइजैक न्यूटन ने। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। अगला प्रश्न है, कुम्हार के चाक की गति होती है घूर्णन गति, सरल रेखीय गति, वृत्तीय गति या फिर दोलन गति। तो कुम्हार का चाक क्या है, एक अक्ष के परता घूमता है और जब कोई वस्तु किसी एक अक्ष के परता घूम रही होती है तो वह कौन सी गति करती है, घूर्णन गति। जैसे पृथ्वी हमारी अपनी अक्ष के परता घूम रही है तो कौन सी गति कर रही है, घूर्णन गति कर रही है। ऑप्शन नंबर आ आंसर रहेगा आपका घूर्णन गति। अगला प्रश्न है, सामान्यतया वृक्ष की लंबाई होती है 0.5 मीटर से 1.0 मीटर, 1.0 मीटर से 3.0 मीटर या फिर 3.0 मीटर से 30 मीटर या 30 मीटर से अधिक। तो जनरली आपको जो पेड़ पौधे पेड़ देखने को मिलेंगे वो मिलते हैं 3 मीटर से 30 मीटर के बीच में। अगला प्रश्न है आपका, प्रथम प्रकार के उत्तोलक का उदाहरण है सरौता, नेल कटर, सीढ़ी या फिर हेडपम्प। तो प्रथम प्रकार का जो उत्तोलक है वो क्या होता है, हेडपम्प होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवशेषी अंग होते हैं अत्यावश्यक, आवश्यक, अनावश्यक या इनमें से कोई नहीं। तो जो अवशेषी अंग हैं वो क्या है, काम के तो होते नहीं है, अनावश्यक अंग दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्स्थ प्रश्न, ध्वनि तरंगे होती हैं केवल अनुप्रस्थ, केवल अनुदैर्ध्य, विद्युत चुम्बकीय तरंगे या अनुप्रस्थ तथा अनुदैर्ध्य दोनों प्रकार की तरंगे। तो ध्वनि तरंगे जो है वो दोनों प्रकार की तरंगों में आती हैं, ठोसों में ये अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य दोनों प्रकार से विचरण करती हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य दोनों तरंगे। अगला प्रश्न है, अनुदैर्ध्य तरंगों के में माध्यम के कण उत्पन्न करते हैं। अनुदैर्ध्य तरंगे जो होती हैं उसमें तरंग में जो माध्यम के कण हैं वो तरंग की गति के दिशा में कैसे गति करते हैं, लंबवत या समांतर। ये मैंने पॉइंट आपको कराया हुआ है। अनुदैर्ध्य में ये चलते हैं तरंग की गति की दिशा के समांतर और अनुप्रस्थ में चलते हैं लंबवत। अगला प्रश्न क्या है, अनुप्रस्थ तरंगों में माध्यम के कण उत्पन्न करते हैं तरंग गति की दिशा में लंबवत कंपन या तरंग गति की दिशा के समांतर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तरंग गति की दिशा के लंबवत। ठीक है, अनुप्रस्थ में रहते हैं लंबवत और अनुदैर्ध्य में रहते हैं समानांतर। आगे बढ़ते अगला प्रश्न क्या है, पानी में पत्थर डालने पर पानी की सतह पर उत्पन्न तरंगे होती हैं। कैसी तरंगे होती हैं, अगर शांत पानी में अगर हम पत्थर डालें तो वो जहाँ तरंगे जो उत्पन्न होंगी उसके तल के सतह पर वो तरंगे कहलाती हैं अनुप्रस्थ तरंगे, यानी कि इसमें केवल अनुप्रस्थ तरंगे उत्पन्न होती हैं। अगला प्रश्न है, घड़ी में मिनट वाली सुई का आवर्त काल होता है एक घंटा, एक मिनट, बारह घंटे या फिर चौबीस मिनट। तो घड़ी की जो सुई है वो अपना एक चक्कर कितने टाइम में पूरा करती है? वो करती है एक घंटे में। एक चक्कर उसका जो पूरा होता है वो किस कितने में होता है? एक घंटे में होता है। तो इसका आवर्तकाल क्या हो जाएगा? एक घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कण का आवर्तकाल ज़ीरो दशमलव ज़ीरो टू सेकेंड है, उसकी आवृत्ति होगी। तो आवृत्ति का सूत्र होता है आवृत्ति बराबर वन अपॉन टी। टी यहाँ पर क्या है? आवर्तकाल। आवर्तकाल हमें दिया गया है कितना? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू। तो यहाँ पर हमने आवर्तकाल रख दिया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, दशमलव हटाया, ऊपर क्या हो जाएगा? दो अंक बाद दशमलव हो जाएंगे, दो से डिवाइड करिए, दो पंजे दस, यानी कि कितना निकल के आ गया? पचास प्रति सेकेंड। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, पचास प्रति सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तरह के आवर्तकाल टी और आवृत्ति में संबंध होता है, क्या होता है? तो जस्ट अभी मैंने लिखा था क्या होता है, N equal one upon T. कहीं ऐसा ऑप्शन मिल रहा है? तो ये ऑप्शन तो कहीं नहीं मिल रहा आपका। तो क्या कर सकते हैं, इसको पक्षांतर करके क्या बन जाएगा, N T equal one. N T equal one यानी कि पहला ऑप्शन है N T square equal one, ये तो गलत है, दूसरा भी गलत है, तीसरा वाला ही मिल रहा है, तो यही आंसर हो जाएगा। थर्टीन क्वेश्चन है, अनुप्रस्थ तरंगों में दो श्रृंगों के बीच की दूरी होती है, आयाम, अर्ध आयाम, तरंग दैर्ध्य या फिर अर्ध तरंग दैर्ध्य। तो अनुप्रस्थ तरंगों में दो श्रृंगों के बीच की दूरी कहलाती है तरंग दैर्ध्य, ठीक है, दो श्रृंगों के बीच की दूरी तरंग दैर्ध्य होगी। नेक्स्ट प्रश्न है, डॉक्टरी थर्मामीटर में ताप मापने में का विभाजन स्केल होता है ज़ीरो डिग्री सेल ज़ीरो डिग्री से सौ डिग्री सेल्सियस, बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट से दो सौ बारह डिग्री सेल्सियस, या फिर नाइन्टी फाइव डिग्री फ़ारेनहाइट से वन वन ज़ीरो फ़ारेनहाइट तक, या फिर ज़ीरो डिग्री आर से या एटी डिग्री आर तक। तो क्या रहता है डॉक्टरी थर्मामीटर का पैमाना? थर्मा जो डॉक्टर का थर्मामीटर होता है वो फ़ारेनहाइट में हमारा जो तापमान होता है उसको मेज़र करेगा। तो आपका क्या रहेगा यहाँ पर, नाइन्टी फाइव से वन वन ज़ीरो, ठीक है, डिग्री सेल्सियस में नहीं होता, ध्यान रखना। अगला प्रश्न है, हरित लवक पाया जाता है जंतु कोशिका में, कवक में, विषाणु में, वनस्पति कोशिका में। हरित लवक यानी कि क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल किसमें पाए जाते हैं? केवल और केवल वनस्पति कोशिका में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किया था ग्राहम बेल ने, न्यूटन ने, आर्किमिडीज ने, सैमुअल मोर्स ने। तो टेलीफोन के आविष्कारक है ग्राहम बेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन का क्रिस्टलीय रूप होता है काजल, कोयला, जंतु चारकोल या फिर हीरा। देखो काजल क्या है? अक्रिस्टलीय रूप है। कोयला ये भी अक्रिस्टलीय रूप है। जंतु चारकोल भी अक्रिस्टलीय रूप है। क्रिस्टलीय रूप कौन सा है? हीरा क्रिस्टलीय रूप होता है। क्वेश्चन ये पलट के भी पूछ सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का अक्रिस्टलीय रूप है, याद रखना। तो आपको ये जो तीनों हैं वो ऑप्शन में मिलेंगे, काजल, कोयला या जंतु चारकोल, कोई एक मिल सकता है वहाँ पर।
आगे बढ़ते हैं, द्रव में द्रव के गैस में बदलने की क्रिया को कहते हैं। द्रव से हम किसमें जा रहे हैं? गैस की तरफ जा रहे हैं। क्रिया क्या कहलाएगी? द्रव से गैस या द्रव से वाष्प बनना, कौन सी क्रिया? वाष्पीकरण। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, वाष्पीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चना मटर की जड़ों में, जड़ों की गांठों में पाया जाने वाला जीवाणु होता है राइजोबियम, क्लास्ट्रीडियम, एजो, एजोटोबैक्टर या लैक्टोबैसिलस। तो जो ये आपके मटर कुल के पौधे होते हैं, जैसे मटर हो गया, चना हो गया, दालें हो गई, इनके जो जड़ों में पाया जाता है वो होता है राइजोबियम। कौन सा जीवाणु होता है? राइजोबियम, ठीक है। अगला प्रश्न है, बर्फ का गलनांक होता है जीरो डिग्री सेल्सियस, पाँच डिग्री सेल्सियस, सौ डिग्री सेल्सियस या फिर उन्नीस डिग्री सेल्सियस। तो बर्फ का जो गलनांक रहता है वो क्या रहता है? Zero degree Celsius. आगे बढ़ते हैं, ऊष्मा संचरण की कितनी विधियां हैं? तीन, चार, छः या फिर सात। ऊष्मा संचरण की तीन विधियां हैं, कौन कौन सी? पहली होती है चालन, सबसे पहली है चालन, दूसरी होती है संवहन और तीसरी होती है विकिरण, ठीक है। चालन जो होता है वो केवल ठोस में होता है, संवहन आपका द्रव और गैस में देखने को मिलता है, और जो विकिरण है ये भी क्या है आपका गैसीय माध्यम में देखने को मिलेगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, ऊष्मा की सुचालक हैं। ऊष्मा के सुचालक क्या क्या हैं? लोहा, एल्यूमिनियम, तांबा या ये सभी। तो इसमें ऊष्मा के सुचालक लोहा भी है, एल्यूमिनियम भी है, तांबा भी है, यानी कि आंसर हो जाएगा ये सभी। ऊष्मा के कुचालक हैं हवा, ऊन, पोर्सिलीन या ये सभी। तो देखो कुचालक हवा भी है, ऊन भी है, तो सीधी सी बात है क्या रहेगा, ये सभी हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है आपका, प्रकाश का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है लकड़ी, गैस, नमक या सूर्य। तो सबसे इम्पोर्टेंट स्रोत क्या रहेगा? प्राकृतिक स्रोत भी हमारा सूर्य। अगला प्रश्न है, प्रकाश के प्राकृतिक स्रोत हैं सूर्य, तारे, जुगनू, ये सभी। तो ये सभी प्राकृतिक स्रोत हैं क्योंकि सभी तारों के पास अपना प्रकाश होता है स्वयं का। जैसे सूर्य क्या है, हमारा एक तारा है, तो तारे भी होंगे। जुगनू के पास भी, जुगनू सभी ने देखे भी होंगे बचपन में, जिनके पास हल्की सी लाइट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीप्त वस्तु नहीं है दर्पण, सूर्य, जलती हुई मोमबत्ती या फिर लाइट, लालटेन। तो देखो सूर्य भी दीप्त वस्तु में आएगा, लालटेन भी आएगी, जलती हुई मोमबत्ती भी आएगी, दर्पण नहीं आएगा, तो दर्पण हो जाएगा आंसर। अगला प्रश्न है, वे वस्तुएँ जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न नहीं, सॉरी उत्पन्न करती हैं कहलाती हैं दीप्त वस्तुएँ, अदीप्त वस्तुएँ, दोनों या कोई नहीं। तो जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न करेंगी वो कहलाएँगी दीप्त वस्तुएँ, जो नहीं करेंगी वो कहलाएँगी अदीप्त वस्तुएँ। अगला है, कार, बस तथा ट्रक के चालक के पास दाईं ओर एक दर्पण होता है, उसकी सहायता से वह चालक अपने पीछे आने वाले वाहनों को देखकर सतर्क हो जाता है। यह दर्पण है उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, दोनों या फिर कोई नहीं। तो ये जो होता है आपका, ये होता है उत्तल दर्पण, यानी कि आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपन करने वाली वस्तुओं द्वारा एक कंपन करने में लगा समय कहलाता है।
आवर्तकाल, आवृत्ति, आयाम या फिर एम्पियर। तो कंपन करने वाली वस्तु के द्वारा एक कंपन करने में लगा समय कहलाता है आवर्तकाल। और आपसे पूछा जाए कि एक सेकेंड में कंपनों की संख्या, तो वो कहलाती है आवृत्ति। अगला प्रश्न है, दाढ़ी बनाने में जिस दर्पण का प्रयोग करते हैं वह दर्पण कहलाता है अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, दोनों या कोई नहीं, तो ये कहलाता है अवतल दर्पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दर्पण में प्रतिबिंब सदैव आभासी, सीधा और वस्तु से छोटा बनता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। आगे जब आप जूनियर का भी टेट या सी टेट देंगे तो वहाँ पर भी आपको ये क्वेश्चन मिलेगा। दर्पण कौन सा जिससे प्रतिबिंब सदैव आभासी, सीधा, वस्तु से छोटा बनता है, वो होता है उत्तल दर्पण। और आपका जो अवतल दर्पण होता है इससे आभासी प्रतिबिंब भी बनता है और वास्तविक प्रतिबिंब भी बनता है। एक चीज़ ध्यान रखना, वास्तविक प्रतिबिंब आपके सदैव उल्टे बनेंगे और आभासी प्रतिबिंब सदैव सीधे बनते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, किस दर्पण में प्रतिबिंब सदैव वास्तविक, उल्टा तथा वस्तु से बड़ा बनता है? सदैव बात कर दी यहाँ पे, तो देखो अवतल दर्पण में सदैव वास्तविक और उल्टा नहीं बनता, एक कंडीशन ऐसी आती है जहाँ पर आभासी प्रतिबिंब भी बनता है, तो अवतल दर्पण तो गलत हो गया। उत्तल में सदैव आभासी बनता है, ये भी गलत है, फिर दोनों ऑप्शन गलत, तो यहाँ पर आ जाएगा कोई नहीं। ठीक है, यहाँ पर वो ये कहते हैं कि किस दर्पण में प्रतिबिंब वास्तविक, उल्टा तथा वस्तु से बड़ा बनता है, तब क्वेश्चन ठीक हो जाता। सदैव लगा दिया, यानी कि सदैव से क्या है, हर कंडीशन में प्रतिबिंब वास्तविक ही बनेगा, ऐसा नहीं होता। अवतल दर्पण में एक स्थिति में प्रतिबिंब आपका क्या बनता है, आभासी बनता है, जब वस्तु दर्पण के बहुत नज़दीक रखी होती है उस कंडीशन में। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। आगे बढ़ते अगला प्रश्न क्या है, वह दर्पण जिसका बाहरी सतह पर कलई किया होता है और अंदर की सतह चमकीली होती है, यानी कि हमने कलई कहाँ की है, बाहर की सतह पर। इस तरीके से आपको सिखाया था, बाहर की सतह पर कलई की है और अंदर की सतह चमकीली है, तो ये दर्पण कौन सा होगा, अवतल दर्पण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह दर्पण जिसके बाहरी सतह पर कलई नहीं होती बल्कि चमकदार होता है और अंदर की सतह पर कलई होती है, इस तरीके से अंदर कलई और बाहर क्या है, चमकदार है, तो ये दर्पण कहलाता है उत्तल दर्पण। आगे बढ़ेंगे, वह दर्पण जिसके अंदर की अंदर के सतह से परावर्तन की घटना होती है, कुछ इस तरीके से, अगर किरण गई तो लौट करके आ रही है, यानी कि परावर्तन की घटना अंदर की सतह से हो रही है, इसका मतलब क्या है, बाहर की सतह पर पॉलिश है, पॉलिश है बाहर की सतह पर, अंदर का सतह परावर्तक है। कौन सा दर्पण है, अवतल दर्पण। अगला प्रश्न है, आवृत्ति का मात्रक होता है एम्पियर, हर्ट्ज, मीटर या फिर डेसिबल, तो आवृत्ति का मात्रक होता है हर्ट्ज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु द्वारा प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या कहलाती, जस्ट अभी मैंने बताया कंपनों की संख्या कहलाती है आवृत्ति, ठीक है। और एक कंपन कर आपका कंपन होने में जो समय लगेगा एक कंपन होने में, वो क्या कहलाएगा, आवर्तकाल।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या है? कंपन करती हुई वस्तु का अधिकतम विस्थापन कहलाता है आयाम, आवर्तकाल, आवृत्ति या विद्युत धारा, तो ये कहलाता है आयाम। नेक्स्ट प्रश्न है, पानी का क्वथनांक होता है, पानी का क्वथनांक zero degree Celsius, ten degree Celsius या हंड्रेड डिग्री सेल्सियस या ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस, तो पानी का क्वथनांक होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न है, कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो गर्म करने पर ठोस अवस्था से सीधे गैसीय अवस्था में बदल जाते हैं, इस क्रिया को कहते हैं। ठोस से सीधे गैस में बदल रहे हैं, यानी कि द्रव अवस्था बीच में आ ही नहीं रही है, तो ये क्या होता है? एग्जाम्पल कपूर हो गया, नौसादर हो गया, कौन सी क्रिया हो रही है? ऊर्ध्वपातन, यानी कि आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए ऊर्ध्वपातन। अगला प्रश्न है, पहाड़ के निकट निश्चित दूरी पर जब कोई ध्वनि उत्पन्न की जाती है तो ध्वनि पहाड़ से टकराकर परावर्तित होकर पुनः वापस आती है और पहले उत्पन्न की गई मूल ध्वनि की भांति सुनाई देती है तो कहलाती है ध्वनि, आवृत्ति, प्रतिध्वनि या ये सभी। जब बोला फिर टकराया यानी कि परावर्तित होकर वापस हमें सुनाई दे रहा है तो वह ध्वनि कहलाती है प्रतिध्वनि। नेक्स्ट प्रश्न है, मानव का कान इन एक निश्चित सीमा के बीच की आवृत्तियों को सुन सकता है, तो वो निश्चित सीमा कौन सी होती है? वो होती है आपकी बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक, ठीक है, आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते अगला प्रश्न क्या है, बी ओ डी द्वारा होता है जल प्रदूषण का मापन, वायु प्रदूषण का मापन, मृदा प्रदूषण का मापन या ये सभी। बी ओ डी का फुल फॉर्म होती है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, तो इससे हम करते हैं जल प्रदूषण का मापन। नेक्स्ट प्रश्न है, ग्लोबल वार्मिंग का अर्थ है पृथ्वी का गर्म होना, पृथ्वी का ठंडा होना, दोनों या कोई नहीं। तो ग्लोबल वार्मिंग का मतलब है पृथ्वी का गर्म होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग के कारण उत्तरी ध्रुव की बर्फ पिघल जाती है, दक्षिणी ध्रुव की बर्फ पिघल जाती है, दोनों कोई नहीं। तो ग्लोबल वार्मिंग में क्या हो रहा है, पृथ्वी के तापमान में दिन प्रतिदिन वृद्धि हो रही है तो बर्फ पिघलेगी, दोनों जगह की पिघलेगी, आंसर हो जाएगा दोनों। अगला प्रश्न है, ओजोन परत को कहते हैं जीवन रक्षक परत, जीवन विनाशक परत, दोनों या कोई नहीं। तो ओजोन परत होती है जीवन रक्षक परत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत के क्षरण के कारण कारण है chlorofluorocarbon, carbon dioxide, sulphur dioxide, तो ये भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, ये भी, यानी कि ये सभी आपका ऑप्शन हो जाएगा। दाब का सूत्र है पी बराबर एफ अपॉन ए या पी बराबर ए अपॉन एफ। तो दाब का सूत्र क्या होता है, दाब बताया था, दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल, एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को ही क्या कहते हैं, दाब। तो क्या हो जाएगा, P equal F upon A, यानी कि ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, पास्कल मात्रक है ऊर्जा का, दाब का, त्वरण का या फिर बल का। तो पास्कल जो है वो दाब का मात्रक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वस्तुओं में ध्वनि उत्पन्न करने की कितनी विधियां हैं? आघात या रगड़ने से, फूंक मारने से, तारों को खींचकर छोड़ने से। तो देखो आघात करेंगे तब भी ध्वनि उत्पन्न होगी, तारों को खींच के छोड़ेंगे तब भी होगी, फूंक मारेंगे तब भी होगी, यानी कि आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान और प्रौद्योगिकी का संबंध है सामान्य, घनिष्ठ, अल्प, अति अल्प, तो घनिष्ठ संबंध होता है।
अगला प्रश्न है, आधुनिक ईंधन है लकड़ी, मिट्टी का तेल, एलपीजी, ये सभी। तो आधुनिक ईंधन में आपका क्या आएगा? एलपीजी आएगा। ये तो पहले भी चल रहे थे, आधुनिक यानी कि नए में एलपीजी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोरंजन के साधन है वीडियो गेम, Computer, टेलीविज़न, ये सभी। तो ये तीनों ही मनोरंजन के साधन है, आंसर हो जाएगा डी, ये सभी। स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस, अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ॉरेनहाइट। तो यही ऑप्शन आपका करेक्ट है, पहला ऑप्शन ही। तो लगभग आज की क्लास में हमने 54 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं। नेक्स्ट हम आगे जो पार्ट है इसका आगे क्वेश्चन जो है वो अगले पार्ट में कंप्लीट करेंगे। मिलते हैं आपकी अगली क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye, take care.